लोकसभा चुनाव के लिए समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल के बीच सीटों का जो बंटवारा हुआ है, उस बंटवारे में Muzaffarnagar लोकसभा सीट भी राष्ट्रीय लोकदल को मिली है। यह सीट राष्ट्रीय लोकदल के खाते में जाने के बाद समाजवादी पार्टी के कई बड़े नेताओं को झटका लगा है, जिनमें प्रमुख नाम पूर्व सांसद हरेंद्र मलिक का है, जो कहीं ना कहीं टिकट की दावेदारी में थे। 2019 के लोकसभा चुनाव में भी Muzaffarnagar राष्ट्रीय लोकदल के पास थी। 2019 के चुनाव में राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष रहे स्वर्गीय चौधरी अजीत सिंह ने यहां से चुनाव लड़ा था, लेकिन भाजपा के डॉक्टर संजीव बालियान के सामने उन्हें हार का मुंह देखना पड़ा था और वह करीब साढ़े छः हज़ार वोटों से संजीव बालियान से चुनाव हार गए थे। 2019 के चुनाव में राष्ट्रीय लोकदल सपा और बसपा का गठबंधन था। इस बार के चुनाव में अभी तक समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय लोकदल और इंडिया गठबंधन है। इस गठबंधन में बसपा इस बार साथ नहीं है। Muzaffarnagar लोकसभा से फिलहाल भाजपा की तरफ से मौजूदा सांसद संजीव बालियान के अलावा अन्य कोई नाम या दावेदार अभी तक सामने नहीं आया है और माना जा रहा है कि डॉक्टर संजीव बालियान ही 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के ही प्रत्याशी होंगे। वहीं बात करें अगर समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय लोकदल और कांग्रेस की, तो इनके बीच सीटों के बंटवारे तो हो चुके हैं, लेकिन सीटों को लेकर पूरी तरह से सहमति नहीं बन सकी है। Muzaffarnagar सीट से जहां समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव और पूर्व सांसद हरेंद्र मलिक टिकट के लिए मजबूत दावेदारी कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर राष्ट्रीय लोकदल से Muzaffarnagar लोकसभा से जो नाम बेहद ही चर्चाओं में है, उनमें पहला नाम राष्ट्रीय लोकदल अध्यक्ष जयंत चौधरी की पत्नी चारू चौधरी का है। इसके अलावा ओलंपियन खिलाड़ी साक्षी मलिक, पूर्व मंत्री योगराज सिंह की भी दावेदारी की चर्चाएं जोरों पर हैं। समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल में Muzaffarnagar सीट को लेकर खींचतान चल रही है। दोनों ही दल के नेता जो हैं वो पूर्व के समीकरणों के साथ साथ जातीय समीकरण को आधार मानकर अपनी अपनी दावेदारी पेश करते नजर आ रहे हैं। वहीं बात करें अगर बसपा की, तो बसपा ने अभी तक Muzaffarnagar के लिए अपने पत्ते नहीं खोले हैं। सियासी जानकार मानते हैं कि आने वाले दिनों में राष्ट्रीय लोकदल और समाजवादी पार्टी के नेताओं के बीच Muzaffarnagar लोकसभा सीट को लेकर रार और तकरार बढ़ सकती है, जिसका सीधा फायदा भाजपा के प्रत्याशी को मिलने की संभावना जाहिर भी की जा रही है। TV9UP के लिए Muzaffarnagar से विकास कपिल।